नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। आज का विषय बहुत ही गंभीर और महत्वपूर्ण, और वो है हमारी सफलता में हमारी हथेली पर उभरे हुए पर्वतों के स्वभाव का योगदान। तो हमारी हथेली पर जो पर्वत उभर रहे हैं, कुछ पर्वतों पर, कुछ ग्रहों पर फायर एलिमेंट का प्रभाव ज़्यादा होता है, गर्म होते हैं, ऊर्जा से भरपूर, और कुछ पर्वतों पर वाटर एलिमेंट का प्रभाव ज़्यादा होता है, वो ठंडे होते हैं, कोल्ड। यदि हम बिल्कुल सामान्य भाषा में बात करें तो अंगूठे के नीचे वाले पर्वत आपका शुक्र, दोनों मंगल, राहु और सूर्य, ये हॉट होते हैं, इनमें फायर एलिमेंट ज़्यादा होता है। जब फायर एलिमेंट ज़्यादा होता है तो ऊर्जा भरपूर होती है, ऊर्जा भरपूर होती है, जातक के स्वभाव में उग्रता होगी और जातक के पास जोश भी खूब होगा, दृढ़ता भी खूब होगी। लेकिन यदि लिटिल फिंगर के नीचे वाले पर्वत, यहाँ पर शनि को भी इंक्लूड कर लीजिए, शनि को शीतल माना जाता है, तो शनि, बुध, हमारा चंद्र, ये शीतल स्वभाव वाले होते हैं। यहाँ वाटर एलिमेंट की प्रधानता ज़्यादा होती है। वास्तव में जो लिटिल फिंगर वाले पर्वत है ना, शनि को मिलाकर, यहाँ पर सब कॉन्शियस माइंड हावी होता है। जातक के पास में तर्क क्षमता, सोच, प्लानिंग ये बड़ी अच्छी होती है। और जो हमारे फायर एलिमेंट वाले पर्वत हैं, गर्म पर्वत हैं, उनके पास जोश खूब होता है। तो सोच मिली हमको लिटिल फिंगर के नीचे वाटर एलिमेंट वाले पर्वतों से, और उस सोच को इम्प्लीमेंट करने के लिए जोश मिलता है, ऊर्जा मिलती है फायर एलिमेंट वाले पर्वत। शुक्र हुआ, मंगल हुआ, राहु हुआ, गुरु हुआ, सूर्य हुआ। अब वास्तव में यदि केवल आपका अंगूठे की तरफ वाला हिस्सा उठा हुआ है तो आपके पास ऊर्जा तो भरपूर होगी, सोच नहीं होगी। ऐसे लिटिल फिंगर के नीचे वाला हिस्सा उठा हुआ है तो आपके पास शारीरिक एनर्जी तो उतनी नहीं होगी, लेकिन प्लानिंग खूब होगी। दोनों ही परिस्थितियों में सफलता नहीं मिलेगी, क्योंकि सफलता के लिए किसी भी पर्वत के जो पूरक पर्वत होता है ना, उसको भी विकसित होना चाहिए। जैसे चंद्र के साथ शुक्र का विकसित होना सफलता की निशानी, दोनों मंगल का विकसित होना सफलता की निशानी, राहु का विकसित होना सफलता की निशानी, शनि और सूर्य दोनों का विकसित होना सफलता की निशानी, गुरु और गुरु और बुध पर्वत का विकसित होना सफलता की निशानी। तो जब भी हमारे सोच में, हमारे जोश में एक संगम पैदा होगा, तब तब हमको अपने क्षेत्र में सफलता अवश्य मिलेगी। केवल हथेली का एक हिस्सा, लेफ्ट वाला या राइट वाला, उभरा हुआ हो, सफलता नहीं दिलाएगा। हथेली के दोनों पोर्शन, अंगूठे वाला पोर्शन और लिटिल फिंगर के नीचे वाला पोर्शन, दोनों में उभार होना चाहिए। अब वाटर एलिमेंट और फायर एलिमेंट में एक बैलेंस बन गया, सोच और जोश में एक बैलेंस बन गया। अब जातक को अपने क्षेत्र में सफलता निश्चित ही मिलेगी। तो ये कुछ तथ्य सफलता के बारे में, संपन्नता के बारे में, मान सम्मान के बारे में, यश के बारे में। आशा करता हूँ आपका ज्ञान अर्जन अवश्य करेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।